हेलो दोस्त, ये है Lovely's kitchen. तो देखिए क्या बनाए हैं आज। तो हम तो लड्डू दिखाई दे रहे हैं, हम बनाए हैं तो आप लोग के दिखा रहा है। तो देखिए लड्डू तो हम क्या क्या लिए हैं लड्डू बनाने के लिए। तो ये है खजूर लिए हैं, तो इसमें से हम बिया निकाल दे रहा है। और ऊपर से हम गरी ले लिए हैं, काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं, अखरोट लिए हैं और ये मुनक्का ले लिए हैं। तो ये इसके बाद फिर हम लिए हैं शोट, तो आपको हम दिखाई दे रहा है। ये देखिए हम शोट, जैसे शोट देने से एक टेस्ट अलग होता है। तो देखिए पहले तो हम आधा कटोरी हम घी ले लिए हैं। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है तो घी हम छोड़ दिए हैं उसमें। घी भी गर्म हो चुका है तो पूरा जितना बादाम वादाम हम लिए हैं तो सब इसमें छोड़ दिए। तो इसको हम बढ़िया से भाजी लेंगे। देखिए बढ़िया से इसको हम भाज लेंगे। तो फिर इसमें हम मूंगफली दे रहे हैं, तो मूंगफली हम अलग से थोड़ा सा हल्का सा भाज के उसका छिलका हटा दिए थे। तो ये हमारा भाजी पूरा हो चुका है तो हम इसको उठा ले रहा है। ये हम उठा लिए हैं और फिर मिक्सी में दे के हम पीस ले रहा है। तो किस तरह पीसना है वो भी आपको हम दिखाई दे रहा है। देखिए ये है हम पीसना। तो इसी तरह दरदरा करके हमको पीसना है। अगर ज़्यादा हम पीस लेंगे तो इसमें से तेल निकाल सकते हैं। तो इसी नाते हमको दरदरा करके पीसना है। तो हम पूरा पीस लिए हैं और ये है लगभग आधा पाव भेली, मतलब गुड़ है, जो देहात में भेली बोलता है। तो ये गुड़ हम देखिए दे दिए हैं गरम करने के लिए, तो गरम तो होके पिघल गया है। और जो हम बना है बादाम के छत्तू, तो देखिए तो इसमें फिर हम इसे मिलाए दे रहा है। और गर्मी के टाइम अगर केहू पानी पीने चाहेगा तो आपको इसको लड्डू बना के अगर दे दीजिएगा तो सही वो सब तारीफ ही आपको करते जाएगा। तो देखिए हम तो पूरा मिक्स कर लिए हैं, देख लीजिए। तो एक बर्तन में दे दिए, छोड़ दिए हैं। और फिर ऊपर से फिर थोड़ा घी हम इसमें छोड़ दे रहा है और बढ़िया से हाथ से हम मिला रहा है। देखिए और ये लड्डू सही इतना बढ़िया लगेगा खाने में, सही बात है। तो गर्मी के टाइम ज़रूर आप लोग घर में ये भेली वाला मतलब गुड़ वाला लड्डू ज़रूर आप लोग बनाइएगा। और बच्चन के भी फायदा है खाने से, यही दे के सबके पानी पियाइए। गर्मी के टाइम कुछ भी करे ना करे, जैसे पानी पीने के टाइम तो ज़रूर मीठा कुछ चाहिए, लेकिन इसको दे दीजिएगा तो सब आप लोग बढ़िया प्रेम से खाएगा। तो thank you, आप लोग ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा और हमारा वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो ये हमारा लड्डू बन के तैयार है। Thank you.